रोज बोले आने वाले अंग्रेजी के जरूरी शब्द जो काफी यूजफुल हैं, समझते हैं इन सभी वर्ड्स का कैसे यूज सेंटेंस में किया जाता है। तो सबसे पहले मेरे पास है Even एज, जिसका मतलब होता है जैसे ही वैसे ही। तो सेंटेंस में आप यूज करते हैं इस पर से even as plus clause comma clause. Clause क्या होता है? क्लाउज वो होता है जिसका अपना एक सब्जेक्ट और उसका एक वर्ब होता है। क्योंकि सब्जेक्ट और वर्ब को आप क्लाउज कहते हैं, इससे आप समझेंगे। जैसे कि जैसे ही मम्मी दरवाजा खटखटाई मैं बाहर गया, यहाँ पर कॉमा लिखा हुआ है, कॉमा के जगह पर आप वैसे ही कर सकते हैं, वैसे ही, जैसे ही, वैसे ही, तो उसके लिए आप लिखेंगे Even एज। तो सेंटेंस बनेगा even as mother knocked the door I went outside. इसी बात से जैसे ही मेरे दोस्त ने मुझे बुलाया वैसे ही मैं उसके पास गया। Even as my friend called me I went to him. इस पार्ट से आप सेंटेंसेस बना सकते हैं इसी तरीके से। सो दैट, सो दैट का मतलब होता है ताकि, ताकि के सेंस के लिए आप यूज करते हैं सो दैट। अब इस सेंटेंस में आप यूज करते हैं sentence plus so that plus sentence, मतलब दो सेंटेंस के बीच में आप यूज करेंगे सो दैट, जिसका मीनिंग होगा ताकि। एग्जाम्पल है मैं बाजार गया ताकि सब्जी खरीद सकूं, तो सेंटेंस बनेगा I went to market so that I can buy vegetables. तो ऐसे आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। इसी बार से राहुल पैसे कमाता है ताकि वो एक कार खरीद सके, तो सेंटेंस बनेगा Rahul earns money so that he can buy a car. तो सेंटेंस आप ऐसे बना सकते हैं सो दैट, जिसका मतलब ताकि होता है। सो फार, सो फार का मतलब होता है अब तक, अब तक के लिए आप यूज करते हैं सो फार, और इसका फॉर्मूला होगा so far plus clause. Clause क्या होता है मैंने आपको बताया। अब तक राहुल पढ़ रहा है, अब तक का मतलब अभी तक, तो सेंटेंस बनेगा so far Rahul is studying. इस बार से अब तक राहुल जवान देखते हैं, सेंटेंस बनेगा so far Rahul looks young. So far Rahul looks young, अब तक राहुल जवान देखता है। तो सेंटेंसेस आप ऐसे बना सकते हैं। सो फार मीन्स अब तक। सो, सो मीन्स होता है इसलिए, सो के लिए आपका, अ, मीनिंग होगा इसलिए, इसलिए के लिए आप कई सारे वर्ड्स यूज करते हैं। समझते हैं sentence plus so plus sentence, दो सेंटेंस के बीच में आप यूज करेंगे सो।
बच्चे सो रहे हैं इसलिए मैं पढ़ रहा हूँ, तो इसीलिए के लिए आप लिखेंगे यहाँ पर सो, तो सेंटेंस बनेगा children are sleeping so I am reading या फिर I am studying, दोनों कर सकते हैं। तुमने एक शर्ट खरीदा इसलिए मैं भी खरीदूंगा, तो सेंटेंस बनेगा you bought a shirt so इसीलिए I will buy, I will also buy, मैं भी खरीदूंगा। तो बाय आपका क्या है, वर्ब है जो कि फर्स्ट फॉर्म में है। इसी बार से so dot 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 that, जिसका मतलब होगा इतना की, इतना की के लिए आप यूज करते हैं। इसका एग्जाम्पल होगा इस बार से कि वो इतना ईमानदार है कि सभी लोग उसको चाहते हैं, तो सेंटेंस होगा he is so honest that all people like him. अब यहाँ पर देख सकते हैं कि सो आपका यहाँ पर है, फिर आपका कोई वर्ड आया, फिर आपका दैट लगा, इसलिए यहाँ पर आपका बीच में डॉट लिखा गया है। इसी बार से प्रिया इतना तेज काम करती है कि मैं नहीं कर सकता, तो सेंटेंस बनेगा Priya works so fast that I can not do. तो सेंटेंस आप ऐसे कई सारे बना सकते हैं गाइस, जहां पर आप बोलते हैं सो that means इतना की। सो, सो मीन्स होता है बहुत, जैसा आप बोलते हैं वेरी, वेरी मीन्स बहुत, आप यहाँ पर समझेंगे सो मीन्स बहुत। इसे subject verb so plus adjective या फिर एडवर्ब, यहाँ तक ही सेंटेंस आपका खत्म हो जाएगा। जैसे कि रवि बहुत आलसी है, सेंटेंस बनेगा Ravi is so lazy, Ravi is so lazy, Ravi बहुत आलसी है। प्रिया बहुत मोटी है, प्रिया इज सो फैट। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि फैट और लेजी ये दोनों आपका एक एडजेक्टिव है। इसी बार से आगे है Even सो, जिसका मतलब होता है इसके बावजूद भी, इसके बावजूद भी के लिए आप यूज करते हैं Even सो। इसका फॉर्मूला होगा clause plus even so plus clause. Example है, मैं तुम्हारा हमेशा मदद करता हूँ, इसके बावजूद भी तुम मेरा अपमान करते हो। एक साइड तो है कि हमेशा मदद करना और दूसरे साइड है अपमान करना, मतलब कि जस्ट फर्स्ट वाले पार्ट का नेगेटिव काम होना दूसरे पार्ट में। तो सेंटेंस बनेगा I always help you even so you insult me. तो सेंटेंस आप ऐसे बना सकते हैं। आकाश बीमार था, इसके बावजूद भी वो काम करने ऑफिस गया। तो सेंटेंस बनेगा Akash was sick even so he went to office to work. Sentences आप ऐसे बना सकते हैं कई सारे, जहां पर आप बोलते हैं Even सो मतलब इसके बावजूद भी।
सो सो मीन्स होता है ऐसा, ऐसा के लिए आप यूज करते हैं या फिर ऐसे के लिए आप यूज करते हैं सो। जैसे कि subject verb plus so. Example है, मैं ऐसा सोचता हूँ, सेंटेंस होगा आई थिंक सो। मैं ऐसा सोचता हूँ, आई थिंक सो। हम लोग ऐसे बैठे हैं, वी आर सिटिंग सो। तो ऐसे के लिए आप Use करते हैं सो। इस बातों को ध्यान में रखना है। Even, Even मतलब होता है भी या फिर यहाँ तक कि, इसके लिए आप यूज करते हैं Even. जैसे कि बोलते हैं Even प्लस सेंटेंस, मतलब सेंटेंस के शुरू में यूज किया जाएगा Even. यहाँ तक कि तुमने भी मेरा मदद नहीं किया, तो सेंटेंस कैसे बनेगा? Even you did not help me. Even मतलब यहाँ तक कि you did not help me, तुमने मेरा मदद नहीं किया। यहाँ तक कि प्रिया भी खाना बनाना नहीं जानती है। Even Priya doesn't know how to cook food. Even मतलब यहाँ तक कि या फिर प्रिया भी, ऐसे भी आप कह सकते हैं। तो सेंटेंसेस ऐसे कई सारे बनाए जा सकते हैं Even की मदद से। Such dot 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 that, जिसका मतलब होगा इतना की। जैसे आप बोलते हैं subject verb such plus noun that plus sentence. Example है, यह इतनी अच्छी किताब है कि सब कोई इसे समझ सकता है। This is such a good book that everyone can understand it. यहाँ पर देखिए सच, इसके बाद आपका कोई वर्ड आया, फिर आपका दैट, फिर आपका एक सेंटेंस आया हुआ है। ऐसे आप समझ सकते हैं और सेंटेंस बना सकते हैं। तुम इतना अच्छे दोस्त हो, मैं तुम्हें कभी नहीं भूल सकता। तो सेंटेंस होगा you are such a good friend that I can never forget you. तो सेंटेंस आपका इससे बनेगा जहां पर आप यूज करते हैं such dot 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 that, जिसका मतलब इतना की। Even when, जिसका मतलब होता है जब, डॉट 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 तब भी। तो सेंटेंस में आप यूज करते हैं even when plus clause comma clause. जब मैं तुमसे बात करता हूं तब भी तुम दुखी देखते हो। सेंटेंस होगा when even when I talk to you you appear sad. इसी बात से जब मैं सच बोलता हूं तब भी राहुल यकीन नहीं करता है। सेंटेंस बनता है even when I speak the truth Rahul doesn't believe. तो एक सेंटेंस जैसे आपका खत्म होगा, बीच में आपको कॉमा लगाना है, इस बातों को ध्यान में रखनी है। Even दो, Even दो का मतलब होता है चाहे, डॉट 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 फिर भी। जैसे आप बोलते हैं even though plus clause comma clause. Example, चाहे तुम बाजार जाओ फिर भी तुम्हें यह नहीं मिलेगा। सेंटेंस होगा even though you go to market you will not find this.
इस बार से चाहे राहुल अमन से बात करे फिर भी सुमन तुम्हें यह नहीं देगा। सेंटेंस होगा even though Rahul talks to Aman Suman will not give you it. तो सेंटेंस आप समझ सकते हैं कि कैसे बनाए जा रहे हैं Even दो की मदद से। Even if, even if का मतलब होता है चाहे या भले ही, दोनों सेंस के लिए हम यूज करते हैं। Even if plus clause comma clause. Example, भले ही तुम मुझे भूल जाओ मैं तुम्हें कभी नहीं भूलूंगा। सेंटेंस बनेगा even if you forget me I will not forget you, I will never forget you. कभी नहीं, कभी नहीं के लिए आप लिखेंगे never, I will never forget you. इससे बाहर से भले ही वो मुझसे फोन नहीं करे मैं उससे बात करूंगा। सेंटेंस बनेगा even if he doesn't call me I will talk to him. तो सेंटेंसेस आप ऐसे कई सारे बना सकते हैं जहां पर आप बोलेंगे Even if. Even आफ्टर जिसका मतलब होता है इसके बावजूद भी या फिर इसके बाद भी, दोनों सेंस के लिए आप यूज करते हैं। Subject plus object plus even after plus clause. Example, Aman गिर गया इसके बावजूद भी वो दौड़ने लगा। तो सेंटेंस बनेगा Aman fell down even after he started running. Ravi परीक्षा पास कर गया इसके बावजूद भी उसने नामांकन नहीं लिया। सेंटेंस होगा Ravi passed the exam even after he did not take an admission. तो सेंटेंस आप देख पा रहे हैं Even आफ्टर से कैसे बनाया जा रहा है। So guys, thanks for watching, that's all for today.